साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल hada vets club में। अब केवल आप दो मिनट में पता लगा लेंगे, दो मिनट में पता कर सकेंगे आप कि आपकी गाय भैंस गाभिन ठहरी या नहीं ठहरी, यानी वह पक्का प्रेग्नेंट है या नहीं। केवल दो लक्षण यदि आप पशु में देख लेंगे तो कोई भी पशु मालिक घर बैठे चुटकियों में पता लगा सकते हैं कि आपकी भैंस गाभिन है या फिर खाली है या फिर प्रेग्नेंट नहीं है या नॉन प्रेग्नेंट है। ये सब कुछ पता आप केवल भैंस की एक्टिविटी को देखकर पता लगा सकते हैं। कुछ सिम्टम्स ऐसे हैं, ऐसे आते हैं, कुछ पशु हमें ऐसा दिखाता है कि जिससे हमें पता लग जाता है हाँ यह पशु पक्का प्रेग्नेंट है। अब आपको पीडी करने की जरूरत नहीं है। मान लीजिए आपने आपका पशु दस दिन पहले प्रेग्नेंट हुआ, यानी किसी सांड से क्रॉस करवाया, एआई सीमन या बीज रखवाया किसी पशु मालिक ने, अब दस दिन या पंद्रह दिन बाद वह जानना चाहता है कि क्या क्रॉस करवाने के बाद, क्या मीटिंग करवाने के बाद उनकी भैंस प्रेग्नेंट ठहरी या नहीं ठहरी। या तीस दिन भी यदि वह पता ना लगाना चाहता है कि मेरी भैंस को गाभिन हुए तीस दिन हो गए लेकिन अब मुझे पता लगाना है कि ये गाभिन है या नहीं, तो कौन सा सिम्टम्स आएगा, पशु कौन सी एक्टिविटी करेगा जिससे आप उसका पता लगाएंगे। तो साथियों वह सिम्टम्स और वह लक्षण आपको इस वीडियो में आज मिलने वाले हैं, जिससे कि आप घर बैठे पता लगा सकेंगे कि आपकी भैंस गाभिन है या फिर खाली है, वह भी विदाउट पीडी यानी बिना डॉक्टर की सहायता से आप केवल घर पे पता लगा सकते हैं। तो हमारी वीडियो को देखने से पहले हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि पशुपालन से जुड़ी हर समस्या का समाधान हमारे चैनल पर आपको देखने को मिलता है। तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखने के बाद अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। साथियों कई एनिमल्स में हमें अलग-अलग तरह के सिम्टम्स दिखाई देते हैं, जिससे कि हम उस पशु का पता लगा सकते हैं कि वह गाभिन है या फिर गाभिन नहीं है, यानी वह प्रेग्नेंट है या फिर नॉन प्रेग्नेंट है। क्योंकि यहाँ पर इस अवस्था में पशु मालिक चिंतित हो जाता है कि एक बार जब मैंने एआई करवाई थी मेरा पशु खाली रह गया था, यानी वह प्रेग्नेंट नहीं ठहरा था, लेकिन अब मैंने दोबारा से इसको क्रॉस करवाई, एआई करवाई, शायद इस बार भी वह प्रेग्नेंट है या नहीं है। या किसी जोटी की आपने एआई करवाई या किसी पहाड़े से आपने क्रॉस करवाया है, तो वहाँ पर आप सोचने लगते हैं कि मुझे जानना जरूरी है, अगर यह प्रेग्नेंट नहीं यदि खाली है तो मैं दोबारा से इसको दवाई दूँ, दोबारा से इसकी मीटिंग करवाऊँ पहाड़े से, या दोबारा से हीट में आ जाए, हम इसको बेचे। यानी पशु मालिक के दिमाग में बहुत सारे थ्रोट आते रहते हैं, उन थ्रोट के जरिए वह चिंता करने लगता है, वो जानना चाहता है कि क्या है गाभिन है या नहीं। कई कई कंडीशन में हमें ऐसा होता है कि हर जगह डॉक्टर केवल तीन महीने की पीडी करने वाले रहते हैं, यानी जो डॉक्टर आते हैं वो बोलते हैं कि आपकी भैंस यदि तीन महीने की गाभिन होगी तभी मैं चेक कर पाऊंगा, तभी पता चलेगा, उससे पहले हमें पता नहीं चलेगा। लेकिन कई अनुभवी डॉक्टर अट्ठाईस दिन की, यानी उसको प्रेग्नेंट हुए अट्ठाईस दिन की पीडी कर देते हैं, कोई साठ दिन की पीडी कर देता है डॉक्टर, यानी जहाँ जहाँ पर अनुभवी डॉक्टर है वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ज़्यादा जगह पर मैंने ऐसा देखा है कि कोई डॉक्टर साढ़े तीन से चार महीने की पीडी करते हैं, इससे नीचे वाला यदि पशु प्रेग्नेंट है तो वह डॉक्टर नहीं बता सकता है। तो आपको घर पे पता कैसे लगा सकते हैं, वह भी मात्र तीस दिन के अंदर अंदर आप पता लगा सकते हैं कि आपकी भैंस गाभिन है या फिर खाली है। साथियों सबसे पहली उसकी पहचान है। आपने मान लीजिए आज आपका पशु प्रेग्नेंट हुआ है, आज आपने क्रॉस करवाया, आज आपने सिमन रखवाया, आज आपने बीज रखवाया, आज आपने एआई करवाई, आज आपका पशु ग्याभिन हुआ है। इसकी तरह से आप उसको ध्यान रखें, आज से ही आप उसको रोज ध्यान रखें कि आपका पशु क्या क्या एक्टिविटी करता है। आपको क्या देखना है, आज आपने ग्याभिन करवा लिया, इसके बाद आपका पशु को ध्यान रखना है कि वह कभी पतले पानी जैसे तांते नहीं करना चाहिए। यदि पानी जैसे तांते आपका पशु कर रहा है, it means कि वह ग्याभिन नहीं है, यानी वह ग्याभिन नहीं ठहरा है। या 10 दिन बाद पशु पानी जैसे तांते कर रहा है, it means वह ग्याभिन नहीं है। या आज आपने एआई करवाई थी, कल आपने एआई करवाई, आज वह पतले तांते दे रहा है पानी जैसे, सफ़ेद जग तांते दे रहा है पानी जैसे डिस्चार्ज गिरा रहा है, it means वह ग्याभिन नहीं है। 21 दिन हो गए ग्याभिन करवाए, 21 दिन बाद 22वें दिन वह हीट, वह मान लीजिए तांते दे रहा है पानी जैसे तांते दे रहा है, इसका मतलब भी वह ग्याभिन नहीं रुका है। 30 दिन बाद भी यदि वह पानी जैसे तांते दे रहा है, इसका मतलब वह ग्याभिन नहीं रुका। यह सबसे बड़ा लक्षण है। यदि यह, यह लक्षण नहीं आ रहा है, यानी वह पानी जैसे डिस्चार्ज नहीं दे रहा है, it means कि वह प्रेग्नेंट हो सकता है, क्या कि वह ग्याभिन रुका हुआ है, यह हमें यहाँ से पता लगा सकते हैं और यह हमें दिखता है। लेकिन हमें रोज उसकी एक्टिविटी को ध्यान रखना है। आज आपने एआई करवाई, सुबह आपको उसको देखना है, उसके वल्वे को देखना है, उसकी योनि को देखना है, हमें वहां से पता लगाना कि क्या इसने पानी जैसा डिस्चार्ज दिया नहीं दिया है। It means बहुत अच्छी बात है, एक महीने तक भी नहीं दिया, इसका मतलब बहुत अच्छी बात है, हमारा पशु ग्याभिन है। सबसे बड़ा लक्षण। इसके अलावा दूसरा लक्षण आता है साथियों, आज आपने पशु की एआई करवा ली, आज आपने पशु को सांड से क्रॉस करवाई, मीटिंग करवाई भैंस की, इसके बाद उस भैंस जब दूध दे रही थी वह कभी भी दिन में पशु उछल कूद नहीं करेगा। यानी यदि वह ग्याभिन रुक गया है, इसका मतलब वह आकर्षित नहीं होगा सांडों की ओर, वह भैंस के, सांड की ओर आकर्षित नहीं होगा, बुल की ओर आकर्षित नहीं होगा पशु, बुल से दूरी बनाकर रहेगा पशु। जैसे ही उसकी मीटिंग खत्म हुई, 12 घंटे बाद वह पशु उस बुल के पास नज़दीक बिल्कुल नहीं जाएगा। इसके बाद वह शांत वातावरण में पशु रहने लगेगा, उछल कूद बिल्कुल नहीं करेगा, बोलेगा बिल्कुल नहीं। यह भी लक्षण आता है, इसका मतलब है कि वह ग्याभिन हमारा पशु रुक गया। यदि महीने तक पशु बिल्कुल भी उछल कूद नहीं कर रहा है, इसका मतलब आपका पशु ग्याभिन है। तीसरा बात, यदि आपका पशु बिना टाइम के अपने पवास रहा है, यानी बिना टाइम के थनों में दूध उतार दिया है पशु ने, हालांकि तांते वगैरह कुछ नहीं किए, ना पशु रंभा रहा है, ना पशु बोल रहा है, ना पशु हीट में आया, लेकिन पशु बिना टाइम के अपने थनों में दूध उतार दिया पशु ने। मान लीजिए आप रोज शाम को दूध निकालते तब पशु पवासता है, लेकिन आज दिन में दोपहर में 12 बजे पशु ने दूध उतार दिया, यानी बिना टाइम के यदि पशु के थनों में दूध आ गया है, इसका मतलब है कि यह एक्टिविटी कर रहा है पशु कि वह ग्याभिन नहीं रुका है।
यानी यह तैयारी है कि वह हीट पे आने की तैयारी कर रहा है। जो भी पशु बिना टाइम के दूध उतार देता है गाभिन होने के बाद, इसका मतलब है कि वह गाभिन बिल्कुल नहीं रुका है। वह तैयारी कर रहा है कि वह दोबारा से रिपीट होगा, दोबारा से हीट में आएगा, दोबारा से वह पशु गाभिन होगा। बार बार थनों में दूध उतार रहा है, इसका मतलब वह हीट में आने की कोशिश कर रहा है, वह गाभिन नहीं रुका है। मेन बात एक और आती है कि पशु जाड़े तांते करता है, यानी पस जैसा डिस्चार्ज गिराता है, उसका क्या करें। तो साथियों, यह कई भैंसों में या कई गायों में यह एक्टिविटी होने लगती है। यदि वह गाभिन खो गया है, यानी आप मान लीजिए आपने सांड से क्रॉस करवा दिया, अब 20 दिन बाद भी वह जाड़ा डिस्चार्ज दे रहा है, इसका मतलब कि वह गाभिन है। 10 दिन बाद जाड़ा पस जैसा तांता दे रहा है, जाड़ा डिस्चार्ज दे रहा है, गाढ़ा डिस्चार्ज दे रहा है, हीट ये नहीं है, वह पक्का प्रेग्नेंट है। 30 दिन बाद यानी 25 से 30 दिन बाद वह पशु जाड़ा तांता कर दिया, उसने डिस्चार्ज जाड़ा कर दिया, इसका मतलब कि वह गाभिन है। साथियों, इन जाड़े तांतों से आप बिल्कुल ना डरे। जब तक कि पशु पतला डिस्चार्ज न कर दे आप बिल्कुल ना घबराएं। यह जाड़ा डिस्चार्ज आ रहा है, पस जैसा डिस्चार्ज आ रहा है, इसका मतलब है कि आपका पशु गाभिन है। तो साथियों, मैंने जो आपको बातें बताई है इनको आप अलग नज़रअंदाज से देखें, इनको रोज पशु की एक्टिविटी में शामिल करें, आप इन बातों का ध्यान रखें। यदि पशु इनमें से कोई भी एक्टिविटी नहीं कर रहा है, इसका मतलब कि वह पक्का गाभिन रुक गया है, यानी पतले तांते भी नहीं कर रहा है, बेवजह दूध भी नहीं उतार रहा है, पशु बोल भी नहीं रहा है, पशु उछल कूद भी नहीं कर रहा है और पशु गाढ़ा डिस्चार्ज कर रहा है, इसका मतलब कि वह गाभिन है। यदि आपको फिर भी शंका होती है तो आप क्या करें, 30 से 50 से 60 दिन के बाद या कोई 60 दिन के बाद भी पीडी करने वाला नहीं, तो 90 दिनों के बाद पशु मालिक को जरूरी है कि वह पशु का प्रेगनेंसी डायग्नोसिस जरूर कराए। तो साथियों, मैंने जो बताया आप इन बातों का ध्यान रखें। यदि ये बातें आप ध्यान रखते हैं तो आपका पशु श्योर है, आप उसको बिना पीडी करे, बिना हाथ डाले आप उसका गर्भ परीक्षण बाहर से देखकर ही बता देंगे। तो साथियों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।